हे हेलो वन, मैं हूं आपका अपना भाई Samjha Do Bhaiya और आज की crypto news and bitcoin analysis शुरू करते हैं। कल रात तक अगर मैं गलत ना हूं तो चालीस हजार प्लस बीटीसी इनफ्लो का डेटा हमें मिला था और जैसा हमने पढ़ा है समझा है कि जब भी बीटीसी इनफ्लो का डेटा बड़े नंबर में आए इसका सीधा सा मतलब होता है कि बीटीसी के यहां से डंप करने के ज्यादा चांसेस बन रहे हैं। अब यहां पर एक मेजर क्वेश्चन ये आ रहा है कि भैया चालीस हजार प्लस बीटीसी का इनफ्लो आया है, फिर भी इसके बावजूद भी bitcoin नहीं गिर रहा है, तो इसका क्या कारण है, क्या रीजन है? तो आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे। साथ ही कल जैसा हमारा TDS डे था और कल से ही TDS एप्लीकेबल हो गया है सभी इंडियन cryptocurrency एक्सचेंजों के ऊपर, लेकिन फिर भी काफी लोगों को अभी कंफ्यूजन है, फाइव परसेंट TDS कैसे कट रहा है भैया, पी टू पी के ऊपर भी TDS कट रहा है, और इसी से जुड़े हुए तमाम ऐसे क्वेश्चन है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और साथ ही मार्केट की कुछ नई पुरानी खबरों को भी देख लेंगे। सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। कल मैंने आपके साथ एक प्रेडिक्शन भी शेयर करी थी, इट्स नॉट अ कॉल, मैं इसको कॉल नहीं कहूंगा बिकॉज कॉल में क्या होता है कि आप झट से ही उस पर ट्रेड ले लेते हो, अपनी प्रेडिक्शन या फिर अपनी एनालिसिस कुछ नहीं करते हो, ठीक है। तो यहां पर हमने बीएलजी के अंदर लॉन्ग लिया था और फॉर्चुनेटली फर्स्ट टारगेट तो हिट कर ही गया था, काफी रिस्की ट्रेड था, इन्फो के आने के बाद भी हमने लॉन्ग लिया था, ये मेरा था तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। इसके अलावा कल मैंने कुछ अपडेट्स भी आपके साथ शेयर करी थी पॉलीगॉन से जुड़ी हुई, इसके अलावा इन्फ्लो वगैरह तो आपको मिल ही गया होगा। मेन मुद्दे की बात करते हैं कि भैया हमने तो ये डिस्कशन करा था कि इन्फ्लो आएगा तो हम बीटीसी को अट्ठारह हजार के आसपास देख सकते हैं और इन्फ्लो छोटा मोटा इन्फ्लो भी नहीं आया, लगभग चालीस हजार के आसपास आया। तो ये क्या हुआ कि इन्फ्लो आने के बाद भी btc dump नहीं हुआ। तो देखो मुझे ऐसा लगता है या ऐसा हो सकता है कि यहां पर देख सकते हो आप यूएस मार्केट कल काफी अच्छा पॉजिटिव ओपन हुआ, कल लास्ट ट्रेडिंग डे था और एस एन पी 500 भी 1% के आसपास पंप हुई थी, यानी कि 1% के आसपास इसने ग्रोथ दिखाई थी। इसके अलावा बाकी के इंडेक्स से भी आप देख सकते हो थोड़ी हरी भरी देखने को मिल रही है। तो इसका इफेक्ट मार्केट पर, और आपको पता ही है कि एस एन पी 500, नैस्डैक इनसे डायरेक्टली कोरिलेट करता है क्रिप्टो मार्केट। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कि डेरिवेटिव एक्सचेंजों के ऊपर कुछ कुछ फंडिंग रेट पॉजिटिव भी चल रही है, ठीक है। और जो वेल्स का इनफ्लो आया था ना वो लगभग ग्यारह हजार के आसपास का था, ठीक है, ग्यारह हजार प्लस था। तो यहां पर मुझे जहां तक लगता है ना ये कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन कर सकते हैं, तो भैया थोड़ा सा सतर्क रहना। तो इसका असर हमें देखने को मिला, इसकी वजह से मार्केट में एक डाउन साइड मूवमेंट तुरंत हमें देखने को नहीं मिला इनफ्लो के आने के बाद में। लेकिन यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि भैया यहां पर बीटीसी की जो वेल्स है वो गेम कर सकती है, चूंकि वीकेंड स्टार्ट हो चुका है और वीकेंड के दिनों में मार्केट में इतनी वॉल्यूम नहीं होती है, और अभी भी आप देखोगे तो यहां पर आपको वॉल्यूम इतनी देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो यहां पर अभी भी मैं बीटीसी को डाउन साइड मूवमेंट करता हुआ देख सकता हूं। यहां पर ये वाला चार्ट आपको याद हो, इस वाले चार्ट के अकॉर्डिंग मैं अभी भी लगभग एटलीस्ट सोलह हजार तक तो बीटीसी को देख ही रहा हूं, इतने इनफ्लो के आने के बावजूद। और जैसा मार्केट की कंडीशन है तो यहां पर देखो इसके आसपास तो एक बॉटम लग सकता है। और काफी रिपोर्ट्स ऐसा बता भी रही है, जैसा यहां पर आप देख सकते हो कि bitcoin में finally bottom at 15 K according to these indicators. यहां पर क्रिप्टोक्वांट के अगर आप सीईओ की प्रेडिक्शन भी देखोगे तो उन्होंने भी यही कहा है कि भैया 15,000 के आसपास हो सकता है। काफी इंडिकेटर्स भी अभी यही इंडिकेट कर रहे हैं कि मे बी 15,000 तक भी बीटीसी आ सकता है, ठीक है, तो इसका ध्यान रखना। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारे इस चार्ट के अकॉर्डिंग 16,000 तो एटलीस्ट, देखो जो एनालिसिस है और जो टेक्निकल एनालिसिस है, फंडामेंटल एनालिसिस है, उनका तो भैया यही संकेत है कि भैया इतना तो आना ही चाहिए कम से कम, और अगर कुछ गेम हो जाए तो वो तो एक अलग ही बात है। यहां पर आप बीटीसी वेल से जुड़ी हुई अपडेट भी देख सकते हो कि जो bitcoin की टोटल सप्लाई मार्केट में है उसका 45.6% अब कंट्रोल बीटीसी वेल्स के पास जा चुका है। इसका मतलब ये नहीं है कि बीटीसी अब सेंट्रलाइज हो गया। bitcoin की वेल्स जिनके पास एटलीस्ट 1000 bitcoin है और ऐसी काफी, आ, वेल्स है जिनके पास 1000 के आसपास bitcoin है, तो अब उनके पास बीटीसी का 45.6% कंट्रोल हो चुका है। तो अगर ये सभी वेल्स एक साथ मिल जाए तो भैया मार्केट को ये इधर से उधर कर सकती है। तो अभी एग्रेसिवली ये जो वेल्स है वो एक्यूमुलेट करने में लगी हुई है। एक अपडेट मैंने आपके साथ शेयर करी थी मॉर्निंग में कि crypto hedge fund 3 Arrow Capital files for chapter 15 bankruptcy. Chapter 15 bankruptcy basically एक सेक्शन है यूएस की जो बैंक्रप्सी कोड है उसका, तो इसके अकॉर्डिंग जो थ्री एरो कैपिटल है उन्होंने बैंक्रप्सी के लिए नोटिस दिया है या फिर बैंक्रप्सी के लिए अपनी अर्जी दायर करी है न्यूयॉर्क के अंदर। तो इसका मतलब ये है कि थ्री एरो कैपिटल जल्द से जल्द हमें बैंकरप्ट होती हुई देखने को मिल सकती है। इसके अलावा यहां पर एक और अपडेट आई कि मेजर क्रिप्टो ब्रोकर या exchange Voyager Digital suspend all trading deposit and withdrawal. तो यहां पर एक और ऐसा ब्रोकर का नाम आ चुका है, एक्सचेंज का नाम आ चुका है जो कि अपनी trading services, deposit, withdrawal वगैरह सब कुछ अभी टेम्पररी बंद कर चुका है। इन्होंने रीजन भी यही दिया कि थ्री एरो कैपिटल से हमारे कुछ लोन वोन के संबंध थे, तो इसको लेकर मार्केट में ऐसी सिचुएशन बनी कि हमें टेम्पररी अभी डिपॉजिट, विड्रॉल एंड trading बंद करनी पड़ रही है। आपको इसको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए, आपके ऊपर इतना असर नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये shiba inu से जुड़ी हुई है कि Shiba Inu burn rate spike by 230% as 357 million SHIB sent to dead wallet in 24 hours, यानी कि लगभग साढ़े तीन सौ मिलियन के आसपास shiba inu की बर्निंग हुई है 24 घंटे के अंदर। प्राइस देखोगे तो प्राइस में इतना अच्छा उछाल आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि हमने पहले भी डिस्कशन करा हुआ है कि भैया सप्लाई में कमी आने से प्राइस में पंप नहीं होता। प्राइस में पंप तब होता है जब बर्निंग के बाद में वॉल्यूम भी एंटर करे। इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं इफेक्ट पड़ता है, लेकिन जितना अभी ये बर्निंग हो रही है ना इसका असर हमें मार्केट में इतना देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन हालांकि ये अच्छी बात है कि जो इनकी कम्युनिटी है, जो इनके वॉलेट्स वगैरह हैं, जो भी इनके होल्डर्स हैं, वो अभी बर्न करते ही जा रहे हैं और रेगुलरली बर्निंग चल भी रही है। इसके अलावा नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो पॉलीगॉन से जुड़ी हुई है। भैया पॉलीगॉन के ऊपर कल अटैक हुआ था लेकिन गनीमत ये रही कि इसके बाद में कोई बड़ा असर हमें देखने को नहीं मिला पॉलीगॉन मैटिक की प्राइस पर। तो यहाँ पर सिक्योरिटी में इनके ब्रिज में कुछ कमी थी, तो इसी का फायदा उठा के पॉलीगॉन पे एक अटैक किया गया और अटैक की खबरें तो इन दिनों काफी बढ़ी रही है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो कल जैसा आपको पता है कि TDS डे था और काफी लोग कंफ्यूजन में थे कि भैया फाइव परसेंट TDS वजीरेक्स काट रहा है। मैंने आपके साथ स्क्रीनशॉट भी शेयर करी थी, यहां पर आप देख सकते हो कि फाइव परसेंट के आसपास TDS कट रहा है। इसका क्या मतलब है? देखो वजीरेक्स ने पहले ही ये नोटिस दे दिया था, देखो वजीरेक्स ने पहले ही ये क्लेरिफिकेशन दे दिया था कि 1% TDS उनके लिए जो कि पहले से ही आईटीआर फिल करते हुए आ रहे हैं और जिन्होंने अपना आईटीआर अभी तक फिल नहीं करा है या फिर जिन्होंने आईटीआर अभी तक फिल नहीं करा है, दो सालों के अंदर उन्होंने कोई आईटीआर फिल नहीं करा है, तो उनके ऊपर फाइव परसेंट TDS लगेगा। तो कहीं ना कहीं ये जाती है उन लोगों के लिए, उन न्यू लोगों के लिए जो कि 2021 में ही मार्केट में आए थे थोड़ा बहुत अमाउंट लेकर, और अब उनको फाइव परसेंट TDS देना पड़ेगा अपनी क्रिप्टो ट्रांजेक्शन Trading या फिर विड्रोल के ऊपर। तो ये तो गलत बात है, देखो मुझे जहां तक लगता है। इसके अलावा वजीरेक्स ने ट्वीट करके एक रिमाइंडर भी डाला है कि भैया यहां पर आप देख सकते हो कि आप अगर यूएसडीटी के अंदर P2P भी कर रहे हो ना, तब भी आपको यहां पर TDS देना है, बायर्स के लिए नहीं है, सेलर्स के लिए। यानी कि अगर आपके पास यूएसडीटी है और उसको आप P2P के थ्रू सेल कर रहे हो तो भी आपके ऊपर 1% TDS एप्लीकेबल होगा। इसके अलावा और कुछ इसी तरीके से आप देख सकते हो इनके ट्विटर हैंडल पे जाके उन्होंने वापस से एक तारीख को इस तरीके से ट्वीट करके लोगों को बताया, ठीक है। तो P2P के ऊपर भी आपको 1% TDS तो देना ही पड़ेगा। तो बस मार्केट में इतनी ही अपडेट थी और बाकी मुझे खास अपडेट्स देखने को नहीं मिली, और जो अपडेट्स आपको देखने को मिली है लाइक ये, ठीक है, वो इतना डायरेक्टली आपके ऊपर इफेक्ट नहीं करेगी, ना ही आपके पोर्टफोलियो को इतना इफेक्ट करेगी। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। एक मेजर क्वेश्चन जो था तो मुझे लगा कि आपके साथ ये शेयर करना चाहिए कि भैया इतने बड़े इनफ्लो के बाद में क्यों नहीं डंप आ रहा, तो यूएस मार्केट की ग्रीन ओपनिंग इसका एक रीजन हो सकता है, ठीक है। फिर भी भैया संभल के रहना, बिकॉज वीकेंड है, मार्केट में वॉल्यूम इतनी है नहीं और ना ही कुछ बुलिश इंडिकेशन मुझे मिल रहे हैं, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल देन जय हिंद, जय भारत।